है आप सभी का Bihar Anm 10709 Bharti latest update में। दोस्तों कैसे आप सभी, उम्मीद है आप अच्छे और स्वस्थ होंगे और Bihar Anm 10709 Bharti की counselling का इंतजार कर रहे होंगे कि कितनी जल्दी Bihar Anm 10709 Bharti की counselling prakriya को शुरू की जाए। हम लगातार आपको Bihar Anm 10709 Bharti sambandhit latest update आपको दे रहे हैं। दोस्तों Aaj is video ke Madhyam se हम Bihar Anm 10709 Bharti sambandhit आपके लिए कुछ खास अपडेट लेकर आए हैं। दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए, video को लाइक करके शेयर जरूर कीजिए और video को पूरा देखिए, तभी आपको संपूर्ण जानकारी मिल पाएगी। क्योंकि आज का यह video Bihar Anm 10709 Bharti sambandhit महत्वपूर्ण होने वाला है। अगर आप इस video का एक भी पार्ट मिस कर देंगे तो आपसे महत्वपूर्ण जानकारी मिस हो जाएगी। चलिए दोस्तों video को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसा आप सभी अभ्यर्थियों को मालूम है कि Bihar Anm 10709 Bharti prakriya को लगातार पीछे किया जा रहा है और ऐसे में बहुत से अभ्यर्थी यही सवाल कर रहे हैं कि Bihar Anm 10709 Bharti की counselling prakriya कब तक शुरू की जाएगी और counselling prakriya शुरू होने में अभी और कितना समय समय लगेगा। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि Bihar Anm भर्ती counselling prakriya की तैयारी शुरू हो चुकी है। जल्द ही आयोग Bihar Anm 10709 Bharti prakriya की ऑफिशियल नोटिस जारी कर सकता है, जिसमें साफ-साफ दिया जाएगा कि Bihar Anm 10709 Bharti की counselling prakriya इस दिन से शुरू की जाएगी। मतलब दोस्तों हम आपको बता दें अभी सीएम नीतीश कुमार की मीटिंग हुई थी और उसमें साफ यही निर्देश आयोग को दे दिया गया है कि अब आयोग बिहार में स्वास्थ्य विभाग में जितने भी खाली पड़े पद हैं और जो वैकेंसी चल रही है उसको जल्द से जल्द पूरा किया जाए। तो एक बात इसमें साफ है दोस्तों कि Bihar Anm 10709 Bharti की counselling prakriya की तैयारी में आयोग जुड़ चुका है। अब आयोग जल्द ही counselling की ऑफिशियल अपडेट जारी करेगा। मतलब दोस्तों Bihar Anm 10709 Bharti की counselling prakriya के संबंध में सबसे पहले आयोग टेंडर जारी करेगा और टेंडर जारी होने के बाद टेंडर जारी होने के बाद जितने भी एग्ज़ाम सेंटर हैं और counselling सेंटर हैं तथा सीट की व्यवस्था है, इन सभी की व्यवस्था करेगा और जिले वाइज एएनएम के खाली पड़े पद हैं उनको जल्द से जल्द एक डाटा तैयार करेगा और डाटा तैयार होने के बाद आयोग एक निर्णय लेगा कि इस दिन से counselling prakriya शुरू की जाएगी। मतलब दोस्तों एक टारगेट यही आयोग के पास दिया गया है कि Bihar Anm 10709 Bharti की जो counselling prakriya है उसको हर हाल में पूरा किया जाए, लेकिन आयोग लगातार देरी कर रहा है। अब आयोग अगर ऐसा लगातार देरी करेगा। तो आयोग को जो मीटिंग हुई तो उसमें साफ यही निर्देश दिया गया है कि जल्द से जल्द इसमें counselling को पूरा किया जाए। मतलब आयोग के पास केवल 60 दिन का समय बचा हुआ है। 60 दिन के अंदर ही Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया की counselling की ऑफिशियल अपडेट जारी की जाएगी और उसी के अनुसार सभी छात्रों को ये सूचना मिलेगी कि Bihar Anm 10709 भर्ती की counselling प्रक्रिया इस दिन से शुरू की जाएगी। लेकिन बहुत से छात्र एग्जाम के संबंध में ये लगातार सवाल कर रहे हैं कि क्या Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में एग्जाम होगा या नहीं। तो दोस्तों सबसे पहले हम आ, आपको बता दें कि Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में कोई एग्जाम नहीं होने वाला है। केवल इस भर्ती को मेरिट के ही आधार पर पूरा किया जाएगा, क्योंकि आपको मालूम होगा जब इस भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया था तो उसमें साफ यही निर्देश दिया गया था कि Bihar Anm 10709 भर्ती की जो काउंस जो चयन प्रक्रिया है उसको counselling के आधार पर पूरा किया जाएगा और सभी छात्रों की योग्यता की के मेरिट के अंकों को जोड़कर एक मेरिट तैयार की जाएगी और उसी के अनुसार एक कट ऑफ निर्धारित किया जाएगा और उसी के अनुसार सभी छात्रों का सिलेक्शन किया जाएगा। तो दोस्तों एक बात इसमें क्लियर है कि Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में कोई एग्जाम नहीं होने वाला। दोस्तों बहुत से यूट्यूबर आपको लगातार गुमराह कर रहे हैं और लगातार यही आपको नोटिस दिखा रहे हैं कि Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में एग्जाम होगा। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में कोई एग्जाम नहीं होने वाला है। केवल इस भर्ती को मेरिट के ही आधार पर पूरा किया जाएगा और सभी छात्रों की counselling प्रक्रिया जल्द से जल्द शुरू की जाएगी। दोस्तों Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में एग्जाम के संबंध में जो नोटिस जारी की गई है वो नई नियमावली के तहत जो वैकेंसी आएगी उसके लिए जारी की, की गई है। अर्थात Bihar Anm 10709 भर्ती में नई नियमावली को लागू नहीं किया गया है, क्योंकि आपको तो मालूम होगा कि बिहार में 2016 की नियमावली अभी तक लागू की जा रही थी, जो Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में भी पुरानी नियमावली ही लागू की जाएगी। अब बिहार में अगर कोई नई वैकेंसी एनएम की आती है तो उस वैकेंसी में नई नियमावली के तहत चयन प्रक्रिया की जाएगी। मतलब अगर अब बिहार में नई वैकेंसी का विज्ञापन जारी किया जाएगा तो उसमें लिखित परीक्षा के माध्यम से सभी अभ्यर्थियों का चयन किया जाएगा और सभी अभ्यर्थियों को एक परीक्षा देनी होगी। तो दोस्तों अगर आप Bihar Anm 10709 भर्ती में ऑनलाइन आवेदन किया है तो आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस भर्ती को केवल मेरिट के ही आधार पर पूरा किया जाएगा और जल्द ही Bihar Anm 10709 Bharti की counselling प्रक्रिया की ऑफिशियल अपडेट जारी की जाएगी। आइए अब बात करते हैं कि Bihar Anm 10709 Bharti की counselling प्रक्रिया की ऑफिशियल अपडेट कब तक जारी की जाएगी। तो दोस्तों हम आपको बता दें, Bihar Anm 10709 Bharti की counselling प्रक्रिया की जो ऑफिशियल डेट है वो लगातार देरी के कारण बदल बदली जा रही है। ऐसे में एक अनुमान से हम आपको बता रहे हैं कि Bihar Anm 10709 Bharti की जो counselling प्रक्रिया की ऑफिशियल अपडेट है वो लगभग 1 अगस्त से 15 अगस्त के मध्य जारी की जाएगी, क्योंकि इस भर्ती को काफ़ी लंबे समय से रोका गया है और इसकी counselling प्रक्रिया को जल्द से जल्द पूरा नहीं किया जा रहा है। ऐसे में आयोग को भी नोटिस जारी की करके यही साफ निर्देश दिया गया है कि इस भर्ती को जल्द से जल्द पूरा किया जाए और आयोग के पास भी ऐसा कुछ समय नहीं बचा है, केवल आयोग के पास 60 दिन का समय है और आयोग भी अब इस भर्ती को जल्द से जल्द पूरा करेगा। मतलब दोस्तों Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया की जो counselling की ऑफिशियल अपडेट है एक अनुमान के मुताबिक वो 1 से 15 अगस्त के मध्य जारी की जाएगी। 1 से 15 अगस्त के मध्य Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया की counselling ऑफिशियल अपडेट जारी की जाएगी और इसी में एक नोटिस ये जारी की जाएगी कि इस दिन से आपको counselling letter डाउनलोड करने का ऑप्शन भी दे दिया जाएगा। अगर आप Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में counselling letter डाउनलोड करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को चालू रखना होगा, क्योंकि counselling letter बिना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी के वो आपको डाउनलोड नहीं हो सकता। क्योंकि जैसे ही आप counselling letter को डाउनलोड करेंगे तो आपने ऑनलाइन आवेदन करवाते समय जिस ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर का प्रयोग किया होगा उसी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर में एक ओटीपी जाएगा। उसी ओटीपी के माध्यम से आपका counselling letter डाउनलोड की हो सकता है। तो दोस्तों ये थी महत्वपूर्ण जानकारी Bihar Anm 10709 भर्ती से संबंधित।